कक्षा 9 विषय गणित प्रश्नावली 1.1 प्रश्न संख्या 1 को पिछले एपिसोड पर सॉल्व किया गया था, लिंक डिस्क्रिप्शन पर उपलब्ध है। प्रश्न संख्या 2 के अनुसार 3 तथा 4 के बीच में 6 परिमेय संख्याएं हमें ज्ञात करनी है। चूँकि यहाँ पर हमें 6 परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है, जितनी परिमेय संख्या हमें निकालनी है उसमें से हम 1 जोड़ देते हैं, 6 प्लस 1 बराबर हो जाता है 7। अब क्या है, 3, 3 को हम किस तरह से लिख सकते हैं, 3 को हम 3 अपॉन एक के रूप में लिख सकते हैं। और अगली संख्या आती है हमारी 4, 4 को हम 4 अपॉन एक के रूप में भी लिख सकते हैं। अब क्या है, 7 को अंश और हर में गुणा करने पर 3 को ये जो 7 संख्या है हम इसके अंश और हर में गुणा कर देंगे। इस तरह से हो गया, इसी तरह से हो गया 1 गुणा सात, सात या इक्कीस बट्टा सात। और इसी तरह से हम दूसरी संख्या के भी अंश और हर में 7 का गुणा करते हैं, यानी ये हो गया 4 गुणा सात गुणा एक गुणा सात, सात चक्को अट्ठाईस, अट्ठाईस बट्टा सात। इसकी पहली संख्या क्या है, इक्कीस बट्टा सात, ये पहली संख्या इक्कीस बट्टा सात। इसके बाद कौन सी संख्या आएगी हमारी, बाईस बट्टा सात। अगली संख्या आ जाएगी इसमें तेईस, तेईस बट्टा सात, चौबीस बट्टा सात, पच्चीस, पच्चीस बट्टा सात, छब्बीस बट्टा सात, सत्ताईस बट्टा सात। इसलिए ये 3 और 4 के बीच में 6 अभीष्ट संख्याएं बाईस बट्टा सात, तेईस बट्टा सात, चौबीस बट्टा सात, पच्चीस बट्टा सात, छब्बीस बट्टा सात और सत्ताईस बट्टा सात। पर अगला प्रश्न भी सेम टू सेम इसी तरह से है। 3 बट्टा पाँच और चार बट्टा पाँच, तीन बट्टा पाँच और दूसरी संख्या हमारी चार बट्टा पाँच। हमें इसमें के बीच में पाँच परिमेय संख्याएं निकालनी है, इसलिए क्या करेंगे, जितनी परिमेय संख्या निकालनी होती है हम उसमें से एक हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। पाँच प्लस एक को अंश और हर से गुणा कर देंगे। पाँच प्लस एक कितना होता है हमारा, छः होता है। इसी तरह से तीन बट्टा पाँच के अंश में छः का गुणा कर देते हैं और हर में भी छः का गुणा करते हैं। यदि हम किसी संख्या के अंश और हर में किसी पर्टिकुलर संख्या से गुणा अथवा भाग करते हैं तो उस संख्या पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो ये आ गया हमारा छः तिया अट्ठारह बट्टा छः पंजे तीस। अब दूसरा आ गया चार बट्टा पाँच, चार बट्टा पाँच के भी अंश तथा हर में छः का गुणा करने पर चार गुणा छः पाँच गुणा छः है चक्को चौबीस और छः पंजे तीस। इसी तरह से अठारह बट्टा तीस, अठारह बट्टा तीस और चौबीस बट्टा तीस के बीच पाँच परिमेय संख्या अठारह बट्टा तीस, यानी इसके बाद आ जाएगा अगला उन्नीस बट्टा तीस, बीस बट्टा तीस, इक्कीस बट्टा तीस, बाईस बट्टा तीस, बाईस बट्टा तीस। यही इस प्रश्न का जवाब है। बट्टा पाँच और चार बट्टा पाँच के बीच में पांच परिमेय संख्याएं उन्नीस बट्टा तीस, बीस बट्टा तीस, इक्कीस बट्टा तीस, बाईस बट्टा तीस, तेईस बट्टा तीस होंगी। हम चाहे इनको सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज यह जवाब भी हमारा सही माना जाएगा। अब हम अगर इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, उन्नीस बट्टा तीस, यहाँ पर मैं जीरो से जीरो को कैंसिल कर देता हूँ, इसके ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, यानी ये आ गया दो बट्टा तीन। इसी तरह से इसको सिंप्लीफाई कर दिया मैंने, सात तिया इक्कीस और तीन दहाम तीस, ये हो गया हमारा सात बट्टा दस। अदरवाइज यह जवाब भी आपका ठीक है, ये हो गया सात बट्टा दस। इसी तरह से अगला है बाईस बट्टा तीस, तेईस बट्टा तीस, इसको भी हम बाईस बट्टा तीस को कर लेंगे। इसको हम क्या करेंगे, इसका क्या आ जाएगा, दो से अंश और हर में अगर भाग देते हैं, ग्यारह दूना बाईस और पंद्रह दूना तीस, इसको सिंप्लीफाई करके हमारा यह आ जाता है ग्यारह ग्यारह बट्टा पंद्रह। और अगला है तेईस बट्टा तीस, बट्टा तीस को हम सिंप्लीफाई नहीं कर सकते, इसलिए यही हमारा उत्तर होगा उन्नीस बट्टा तीस, दो बट्टा तीन, सात बट्टा और तेईस बट्टा तीस। ये हमारे प्रश्न संख्या तीन का उत्तर है।